असलाम लेकुम बच्चों कैसे हैं आप सब ठीक हैं बच्चों कल आंटी ने आपको कुछ रंग पे रंगे तस्वीरे दिखाए थी बसे मिलाया था हाँ याद है ना आपको लेकिन आज आंटी आपके लिए किताब लाई है और आज हम किताब में काम करेंगे तो देखें बच बच्चों ये है आपकी उर्दू की प्रेयर वन की किताब कितनी प्यारी है ना नीला रंग है इसका कितनी अच्छी लग रही है इसमें बच्चों आज हम काम करेंगे तो चलें बच्चों किताब खोलें आज हम किताब के सफ़ा नंबर एक पर काम करेंगे ये देखें बच बच्चो किताब में उपर कितनी तस्वीर है दो तस्वीर रज़र आ रहे हैं आपको पीछे बोट पे भी देखें दो तस्वीर है न इसका मतलब है कि हमें किताब के सफ़ा नंबर एक पर दो काम करने हैं पहला काम क्या है बच्चो देखें पतली पेंसिल से कुछ फेरा जा रहा है इसका मतलब है हमें अपनी पेंसिल फेरनी है और दूसरी तस्वीर में रंग भरा जा रहा है इसका मतलब यह है कि हमें रंग भरना है पेंसिल फेरिये और रंग भरिये और बच्चो यहां पे हमें आज की तारिख लिखनी है बच्चों अब मुझे बताईए ये क्या है? ये किस चीज की तस्वीर है? आपको कल आंटी ने दिखाई थी ना? यान है बच्चों को तो देखें ये किस चीज की तस्वीर है? शावज बस्ता ये है बस्ता बच्चों अब ये देखें ये किस चीज़ की तस्वीर है शाब बाश बहुत अच्छे बस अब ये किस चीज़ की तस्वीर है बहुत खूब बहुत अच्छे बंदर और ये किस चीज़ की तस्वीर है शाबाश, बहुत अच्छे, आँटी बहुत कुश हुई, बाल्टी अच्छा बच्चों, मुझे बताईए, आपको इन सब के शुरू की आवास पता है? पता है ना, याद है ना, हाँ, इन सब के शुरू की आवास है ब, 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 बसता, ब, बस, ब, बस, ब, बंदर, ब, बंदर, ब, बाल्टी, ब, बाल्टी बहुत अच्छे बच्चों, आपको बहुत अच्छा याद है चलें, अब इस सफे पे जो काम करना है, पैंसिल फेरनी है, तो हम अपना क्रियोन इस पे फेरेंगे ठीक है? तो चलें क्रियोन उठाएं, और किस तरह फेरते हैं? नुक्ते से शुरू किया, तीर के साथ लिखा, नीचे एक नुक्ता लगाया, ब, शाब बाश, फिर से लिखेंगे नुक्ते से शुरू किया, तीर के साथ लिखा, नीचे एक नुक्ता लगाया, ब, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे आंटी बहुत खुश हुई इतने प्यारे बच्चों का काम देखकर तो और अब हम रंग भरेंगे तो चले आपको पता है रंग किस तरह भरते हैं उपर नीचे, उपर नीचे इसी तरहां आपको अपने तस्वीरों में रंग भरना है ठीके बच्चों, अपना काम मुकमल करना है और आंटी को भी खुश करना है और ममी को भी खुश करना है ठीके?